रसोई घर के सपने, एक परिवार का उच्चारण का सफर। सीन मुखर्जी परिवार के रंगीन रसोई घर में मिस मीरा मुखर्जी उनके रसोई उपलब्धियों के लिए प्रसिद्ध स्वाद बदलती हैं, जबकि परिवार के अन्य सदस्य उत्साह से उनकी सहायता करते हैं। पॉट्स चूल्हे पर फूटने, मसालों का खुशबू महसूस होता है और सब्जियों को काटने की आवाज़ एक जीवंत ताल में सूर्योदय करती है।
मिसेस मीरा मुखर्जी मुस्कान, अरे अमित, अगर तुम जानते कि आज रात हम अपनी रसोई के लिए कभी पहले का जैसा एक खाना बनाएँगे।
जबकि परिवार डाइनिंग टेबल के चारों ओर इकट्ठा होता है, मिसेज मुखर्जी के पकाने की खुशबू उनके भूख को भड़काती है। डॉट।
अर्जुन मुखर्जी खुशगवारी से, माँ, ये तो दिव्य है। आप उन मसालों के साथ जादूगर की तरह हैं।
मिसेस मीरा मुखर्जी लज्जित होकर, अरे अर्जुन, तुम मुझे तारीफ कर रहे हो, लेकिन सच में जादू मेरे हर डिश में डाले गए प्यार में होता है।
हालाँकि अनन्या अपने प्लेट के चारों ओर अपने खाने को घसीटती हुई एकांत ले बैठती है। डॉट। आयशा मुखर्जी चिंतित होकर, अनन्या, सब कुछ ठीक है क्या? आपको ऐसा क्यों लगता है कि आप विचारों में खो रहे हैं? अनन्या मुखर्जी सांस लेते हुए, पता नहीं आयशा, हाल ही में मुझे प्रेरित किया जाता है। पकाने में एक समय रुचि होती थी, लेकिन अब यह एक काम जैसा महसूस हो रहा है।
अनन्या मुखर्जी साहसपूर्वक, आप सही कह रहे हैं पापा। मैं अपनी प्रेरणा के बिना अपने पैशन को छोड़ने का नहीं सोच सकती। परिवार एक दूसरे के समर्थन में एक साथ हंसते हैं, अनन्या के रसोईघरी सफर का समर्थन करते हैं। साथ मिलकर वे उसे पकाने की उसकी प्रेरणा को फिर से खोजने का वादा करते हैं। डॉट ट्रांजिशन मुखर्जी किचन, जहाँ परिवार एक बार फिर अपने रसोईघरी उत्सव में डूब जाता है। प्रत्येक सदस्य अपने अनूठे तरीके से योगदान करते हैं, अपनी मज़ेदार रचनाओं को बनाने के दौरान कहानियों और हँसी का आनंद लेते हैं। डॉट।
मिसेस मीरा मुखर्जी, प्रोत्साहक, अनन्या, आप मिठाई पर अग्रणी क्यों नहीं लेते? अपनी काल्पनिकता को जीने दें।
अनन्या मुखर्जी उत्साह से, ठीक है माँ। तैयार रहिए मिठाई के लिए एक मीठा आश्चर्य के लिए। नई उत्साह के साथ अनन्या अपने मिठाई बनाने की दुनिया में डूबती है, उसकी रचनात्मकता स्वतंत्रता से बहती है। डॉट।
अर्जुन मुखर्जी अपनी मिठाई का सैंपल करते हुए, यह अद्भुत है बहन। आप वास्तव में अपना कॉलिंग पा लिया है।
अनन्या मुखर्जी मुस्कान, धन्यवाद अर्जुन, मैं तुम्हारे बिना इसे नहीं कर सकती थी।
जब परिवार अपने कुलिनरी श्रेष्ठताओं पर अंतिम स्पर्श डालते हैं, वे जगत को अपनी रचनात्मकता को प्रदर्शित करने के लिए उत्सुकता से तैयार होते हैं। Dot transition Mukherjee dining room एक भव्य रेस्तरां सार्वजनिकता के माहौल में परिवर्तित हो गया है, सुंदर सजावट और वातावरणीय प्रकाश समेटा है। डॉट।
मिस्टर अमित मुखर्जी, गर्व से, आज ये हमारे कुलिनरी यात्रा का आरंभ है। चलो दुनिया को दिखाएं कि मुखर्जी परिवार कितना कुछ कर सकता है।
अनन्या मुखर्जी गहरे सोच में, तुम सभी बिना रुकावट के प्यार और समर्थन देते हो, मुझे ऐसा लगता है कि मैं कुछ खो रही हूँ। डॉट श्री अमित मुखर्जी आश्वासन देते हुए, मेरी प्यारी, हमेशा ध्यान दें कि रुचि एक ज्वाला की तरह होती है। कभी-कभी वह फीकी हो जाती है, लेकिन थोड़ी सी देखभाल के साथ यह एक उज्ज्वल आग में बदल सकती है। डॉट पिता के शब्दों से प्रेरित होकर अनन्या की दृढ़ता प्रज्वलित होती है। डॉट अनन्या मुखर्जी निश्चयपूर्वक, आप सही कह रहे हैं पापा, मैं अपनी रुचि पर लड़ाई के बिना नहीं हारूंगी। डॉट परिवार अनन्या के पाककला यात्रा को प्रेरित करने में एकजुट होता है। साथ में वे उसे पाककला के प्रति अपना समर्थन प्रदान करते हैं। डॉट संकल्प मुखर्जी परिवार के रसोई में गतिविधि से भरपूर होते हैं, जैसे ही परिवार अपनी पाककला के विजन पर ध्यान देता है। प्रत्येक सदस्य अपनी अनूठी गुणधर्म के साथ योगदान देता है, अपने नाना नानी की कहानियों और हंसी में शामिल होते हुए मज़ेदार रचनाएं बनाते हैं।
मिस मीरा मुखर्जी प्रोत्साहन देते हुए, अनन्या, आप मिठाई पर पहली जगह क्यों नहीं लेती? अपनी कल्पना को जीने दें। अनन्या मुखर्जी उत्साहित, ठीक है मम्मी, एक मीठा आश्चर्य के लिए तैयार हो जाओ। नई उत्साह के साथ अनन्या खुद को मिठाई बनाने की दुनिया में डूबती है, उसकी रचनात्मकता स्वतंत्र रूप से बहती है।